मैं अपने Samsung के फ़ोन को फेंकने वाला था क्योंकि इसके अंदर हमें कोई भी app lock वाला फीचर देखने को नहीं मिलता है। मार्केट में जो सात हज़ार, आठ हज़ार रुपए का स्मार्टफोन है, उसके अंदर हमें app lock वाला फीचर देखने को मिलता है, बट इसके अंदर app lock वाला कोई भी फीचर Samsung ने प्रोवाइड ही नहीं किया।
बात तो सही है।
हाँ, अगर देखा जाए तो सिक्योर फोल्डर की मदद से आप app lock कर सकते हो, बट सिक्योर फोल्डर कुछ ही Samsung के स्मार्टफोन्स में अवेलेबल है, स्पेशली जो भी महंगे स्मार्टफोन्स है। एंड दूसरा चीज, वो जो प्रोसेस है वो भी एकदम परफेक्ट नहीं है। बट आज मैं जो आप लोगों को प्रोसेस दिखाने वाला हूँ वो सबसे ज्यादा ईजी है। एंड दूसरा, आपके पास कोई भी Samsung का स्मार्टफोन है, सभी Samsung के फोन में इस ट्रिक की मदद से आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर लॉक लगा सकते हो। तो जो भी प्रोसेस में आगे दिखाने वाला हूँ ध्यान से देखना एंड अच्छे से फॉलो करना। सबसे पहले तो गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन लिख के सर्च करना है, शॉर्टकट मेकर। ध्यान से देखना, इसी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है। जैसे ही एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाता है सिंपली इसे ओपन करना है एंड इसे मिनिमाइज कर देना है। अब सपोज मेरे फोन के अंदर जो माई फाइल्स है इसके ऊपर मैं लॉक लगाना चाहता हूँ, तो ये किस तरह से करेंगे? तो सिंपली होम स्क्रीन के ऊपर आना है, टैप एंड होल्ड करके रखना है, यहाँ पे विजेट्स के अंदर आना है एंड आपको फाइंड करना है शॉर्टकट मेकर। यहाँ पे शॉर्टकट मेकर के ऊपर टैप करना है और ये जो एरो वाला आइकन है इसके ऊपर सिंपली आप लोग को टैप करके ऐड कर देना है। ऐड करते ही आपको सिलेक्ट शॉर्टकट करके कहा जाएगा, तो सिंपली एप्लीकेशन के ऊपर टैप करना है। मैं माई फाइल्स के ऊपर देना चाहता हूं तो सिंपली यहाँ पे माई फाइल्स को मैंने चूज किया। देन आपको यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और ये जो शॉर्टकट लॉक वाला ऑप्शन है इसे सिंपली आप लोग को एनेबल करके क्रिएट शॉर्टकट के ऊपर टैप कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो माई फाइल्स करके जो एक शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है, बट मेरे फ़ोन के अंदर जो ओरिजिनल माई फाइल्स है वो अभी भी है एंड उसे मैं बिना पासवर्ड के भी ओपन कर सकता हूं। तो उसके लिए एक काम करना है, वापस से होम स्क्रीन के ऊपर आने के बाद टैप एंड होल्ड करके अभी सेटिंग्स के अंदर जाना है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद hide apps on home and apps screen इसके ऊपर टैप करना है एंड माई फाइल्स को हाइड कर देना है। अभी आप देख सकते हो मेरे फोन से जो ओरिजिनल माई फाइल्स है वो हाइड हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे सर्च में आने के बाद माई फाइल्स लिख के सर्च भी करूँ तब भी यहाँ पे आपको माई फाइल्स देखने को नहीं मिलेगा। एंड अभी ये जो शॉर्टकट वाला माई फाइल्स है जो कि मैंने अभी अभी क्रिएट किया है, इसके ऊपर आप जैसे ही टैप करते हो आपको आपके फोन का पैटर्न, पिन, पासवर्ड या फिर फिंगरप्रिंट देके वेरीफाई करना है। जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा माई फाइल्स ओपन हो जाएगा। तो इस ट्रिक की मदद से आप अपने किसी भी Samsung phone के अंदर किसी भी एप्लीकेशन के अंदर लॉक लगा सकते हो। बट I know आप में से कुछ यूजर्स के मन में एक सवाल जरूर आया होगा कि अगर मैं रिसेंट एप्लीकेशन से शॉर्टकट मेकर को क्लोज कर देता हूं तो देन क्या ये काम करेगा? तो यस, अगर आप रिसेंट एप्लीकेशन से भी इसे क्लोज कर देते हो तो भी ये काम करेगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर आपके मन में और कोई भी डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.